मैं तुम्हारे एक्स बाड़ फ्रेंट तिरीजू से मिला उसने मुझे बताया कि तुम्हें खुले आस्मान के नीचे तिहार करना बहुत पसंद है दोस्तो हमारे देश में लोग मूवीज या बैप स्रीज में बोल्ड सीन देखना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं बीच बीच में मूवीज में ऐसा होना लोगों को अधिक पसंद आता है आज हम आपको ऐसी बैप स्रीज के बारे में बताएंगे जिन में होट सीन को बहुत ज़्यादा दिखाया गया है तो अगर आपको भी इसी तरह की मूवीज या बैप स्रीज देखना पसंद है तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें नमबर वन पर है कभीता भावी पार्ट टू दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कभीता भावी की पार्ट वन वा पार्ट टू बहुत ज़दा हीट रही थी ठीक ऐसे ही आपके सामने फाइनली कभीता भावी की सिजन 3 रिलिज कर दी गई है लेकिन इस बार कभीता भावी की सिजन 3 में थोड़ी बहुत पैरनॉर्मल एक्टिविटी भी एड़ की गई है अगर आप इस बैप स्रिस को देखना चाहते हैं तो डिरेक्टरली उल्लू पर देख सकते हैं आखिर आप पहुची गए और कैसे गुजर रही आपकी जिन्दगी इस घर के अंदर ना आ जाने कब मंगला अबूत आजाए यहां की लोगों का मानना है कि मंगला नाम की एक आउरत थी और वो यहां पर भटकती विरती है देवर्ची आप सोही नहीं अभी तो नमबर टू पर है बेकाबू सीजन टू बैप स्रिस की स्टोरी उन्हें बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग लगने वाली है जो कि मिश्टरी थीलर बैप स्रिस देखना बहुत ज्यादा पसंद करते हैं बैप स्रिस की स्टोरी एक्चोली में एक रिवेंज को लेकर बनाई गई है जो कि आपको काफी हद तक बहुत ज्यादा मिश्टरियस भी लगने वाली है बैप स्रिस रिलीज की गई है 15 मार्च 2K21 में ओभी एल्टी पाला जीपर जपन जितनों गेरा होता है पदला लेने में उतना ही मसा आता है नमबर तीन पर है सनक एक जुनून दोस्तो एक कम्पलेट बैप स्रिस बेस्ट है रोमेंटिक एंड ड्रामा एक्टिविटी के उपर बैप स्रिस की स्टोडी की अगर हम बात करें तो दोस्तो कई बर हमने ऐसा देखा होगा की कुछ लोग सक्सेश पाने के लिए सारी हदे पार कर देते हैं कुछ ऐसी ही कॉंसेट को दिखाने की कोशिश की जाएगी इस कम्पलेट बैप स्रिस में बैप स्रिस में आप देख पाएंगे एक ऐसे पती को जो की अपनी पतनी को ही दोओं पर लगा देता है ओभी सिर्फ सक्सेश पाने के लिए और लास्ट हक ओ सक्सेश पाने में काम्याब हो पाता है या फिर नहीं हो पाता है यही सारी चीज़े दिखाने की कोशिश की जाएगी इस कम्पलेट बैप स्रिस में बैप स्रिस रिलिच की गई है Mx प्लेयर पर और इसे IMDB रेटिंग देती है, तेन में थ्री पॉइंट से वन की. मैं आप जैसे लोगों को समझने लगी हूँ. आपके लिए इंसान इंसान ना होकर, एक एसेट या लाइबिलिटी होते हैं. अर्ट यू फेड़ अव दिस लाइब तुम्हें पसंद हैं यह जिन्दगी? चाथ बात है, Mr. Achai Purohit. आर खॉप की एक कीमत होती है. और तुम्हारे खॉप की कीमत, ने हूँ. आर तुम्हारे